आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd semester के पोलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति शास्त्र के यूनिट नंबर थर्ड के most important question and answer के बारे में। हर सब्जेक्ट आठ यूनिट में डिवाइड है, आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो हम कवर करने वाले हैं यूनिट नंबर थ्री से जुड़े most important question and answer के बारे में। तो वीडियो को पूरा जरूर देखते रहिएगा, ठीक है। पॉलिटिकल साइंस आपका सब्जेक्ट है और थर्ड सेमेस्टर है और प्रश्न पत्र का नाम है पॉलिटिकल प्रोसेस ऑफ इंडिया, ठीक है। तो यूनिट नंबर जो थर्ड आपका ये दिख रहा है, ठीक है, इसी से जुड़े क्वेश्चन होंगे आज की इस वीडियो में, क्लियर। तो पहला प्रश्न है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है, ठीक है। ये आपके थर्ड जो आपका ये, अ, मतलब यूनिट है, इसमें ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण परीक्षा में आपके प्रश्न आएगा भी, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर लिखेंगे आप सभी, ध्यान से सुन लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का अर्थ है कि शासन सत्ता को एक स्थान पर केंद्रित करने के बजाय उसे स्थानीय स्तरों पर विभाजित किया जाए ताकि आम आदमी की सत्ता में भागीदारी सुनिश्चित हो सके और वह अपने हितों व आवश्यकताओं के अनुरूप शासन संचालन में अपना योगदान दे सकें, ठीक है। तो इसका मतलब ये है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का, और लोकतांत्रिक का मतलब पहले समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम विकेंद्रीकरण का मतलब समझते हैं, फिर पूरे का मतलब समझेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले आपको जानना है लोकतांत्रिक शब्द जो है इसका मतलब क्या होता है। तो इसका अर्थ है लोक, ठीक है, लोकतंत्र यानी कि लोकतांत्रिक एक प्रकार का शासन व्यवस्था है, ठीक है। गवर्नमेंट की एक शासन व्यवस्था है जिसमें सभी व्यक्तियों को समान अधिकार दिए जाते हैं। किसमें? लोकतांत्रिक में, क्लियर। एक अच्छा लोकतंत्र वह है जिसमें राजनीतिक, सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय की व्यवस्था भी होती है, उसे हम लोकतांत्रिक कहते हैं यानी कि लोकतंत्र कहते हैं। उसके बाद अब हम जानते हैं कि विकेंद्रीकरण क्या होता है, ठीक है। विकेंद्रीकरण का मतलब ये होता है कि जब, अ, सत्ता केंद्र, जब सत्ता केंद्र और राज्य, मतलब एक तरीके से मान लीजिए कि जो मोदी जी हैं और जो स्टेट की आप लोगों के जो मुख्यमंत्री जो भी हों, ठीक है, ठीक है, वो सरकार कि जो मतलब कि सत्ता होती है उसको जो छीन कर यानी कि कुछ पार्ट वहाँ पे लेकर, कुछ शक्तियों को लेकर, ठीक है, केंद्र से कुछ शक्तियाँ लेकर, ठीक है, और कुछ शक्तियाँ, आ, सर, आ, राज्य सरकार से लेकर, ठीक है, ठीक है, वो स्थानीय सरकार को दे दी जाती हैं, इसे ही विकेंद्रीकरण कहते हैं, ठीक है। यानी स्थानीय सरकार का मतलब ये आपके मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में कि भाई हर जो प्रदेश है भारत में वो बराबर तो है नहीं, उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा है, मध्य प्रदेश बहुत बड़ा है, ठीक है, तो वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो आपके गांव में या फिर आपके पंचायत में आकर हर समस्या को तो सुन नहीं पाएँगे, ठीक है। तो इसलिए वहाँ पर एक स्थानीय सरकार बनाई जाती है जिससे वो आपकी समस्याओं को समझ सके और उसका निवारण कर सके, ठीक है। तो वो क्या होता है कि कुछ शक्तियाँ केंद्र से मिलती हैं और कुछ शक्तियाँ राज्य से मिलती हैं, ठीक है। तो इन दोनों से जब कुछ शक्तियाँ मिलती हैं स्थानीय सरकार की तो वो थोड़ा स्ट्रोंग हो जाती है ताकि वो जो आम आदमी है उसकी जो समस्याएँ हैं उसको समझ सके और उसका निवारण कर सके, ठीक है। तो ये हो गया विकेंद्रीकरण, ठीक है। तो अब दोनों का मतलब समझते हैं ध्यान से। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का अर्थ है कि शासन सत्ता को एक स्थान पर केंद्रित होने, मतलब कि जो सरकार है वो एक स्थान पे ना रहे। मतलब कि जैसे कि भाई अब जी जब प्रधानमंत्री जी हैं वो तो अपने वहाँ पर बैठे हैं, जो आपके ज़िले में या फिर आपके गाँव में या आपके शहर में बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, ठीक है। वो चाहे आपकी पैसे रुपये की वाली समस्याएँ या फिर आपको सामाजिक रूप से कोई परेशान कर रहा है, फिर या राजनीतिक रूप से कोई परेशान कर रहा है कि हमको वोट देना है, इनको नहीं देना है, ठीक है। सामाजिक रूप से कि आपको समाज में रहने दिया नहीं दिया जा रहा है कि आप इस जात के, इस कास्ट के तो आप समाज में मत रहिए, बाहर जाइए, अलग रहिए, या फिर आप लोग के पास पैसे नहीं है तो आप लोगों को लोग भगा रहे हैं कि आपके पास पैसे नहीं, आपको सामान नहीं दी जाएगी, या फिर आप लोगों के पास पैसे की सुविधा नहीं तो आपको खरीद नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो वही मामला हो गया कि वो कुल मिला के इसलिए गवर्नमेंट को कहा जा रहा है कि वहाँ पर उसको स्थानीय स्तर की जो सरकारें होती हैं, स्थानीय स्तर के जो ठीक गवर्नमेंट होती है, उसमें विभाजित करना चाहिए, ठीक है। मतलब कि ताकि वो लोगों की, आप लोगों की जो समस्याएँ हैं चाहे जिस रूप में हो उनको समझ सकें, ठीक है। वही बताया जा रहा है यहाँ पर, ताकि आम आदमी की सत्ता में भागीदारी सुनिश्चित हो सके, यानी कि जो आम पब्लिक है, आम आदमी है, वो उसमें भागीदारी ले सके और वह अपने हितों और आवश्यकताएँ, मतलब उसके जो काम हैं, जो उसकी ज़रूरत है, उसके अनुरूप शासन संचालन में अपना योगदान दे सके, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है कि केंद्र को सिर्फ केंद्र अपने वहाँ मतलब एक जगह ना रहकर छोटे-छोटे शहरों में, छोटे-छोटे जगहों पे, ठीक है, जहाँ लोगों की समस्याएँ हैं, जहाँ पर लोगों की नहीं भी समस्याएँ हैं, तब भी वहाँ पर एक स्थानीय सरकार का होना ज़रूरी है, ठीक है, जिससे कोई समस्या पड़े तो वो उनसे जाकर कहते। जैसे कि मान लीजिए आपके पास समस्या है, ठीक है, आपके पास समस्या है तो आप क्या डायरेक्ट मुख्यमंत्री पर के पास जाएंगे, जा पाएंगे, ठीक है, या फिर प्रधानमंत्री जी के पास जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे ना। तो उसीलिए बताया जा रहा है कि स्थानीय सरकार अगर होगी तो आप भाई, आप लोग स्थानीय सरकार आपके मान लीजिए कि आपका पाँच छः गांव का एक आ, मतलब पाँच छः गांव का जो एरिया है उसमें एक स्थानीय सरकार बना दी जाती है, ठीक है। और इसीलिए आपके गांव में प्रधान लोग रहते हैं, ठीक है। तो अगर कोई समस्या रहती है तो आप लोग उनके पास जाते हैं और बताते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपका निवारण करने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है।
तो वही बताया जा रहा है कि स्थानीय सरकार का होना ज़रूरी है और इसी का मतलब होता है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, मतलब पूरी तरह आम आदमी जो है, आम जनता है, वो पूरी तरह स्वतंत्र होकर वो अपने जो समस्याएं हैं उनका समाधान करा सके, समस्याएं जो है वो बता सके, ठीक है। तो इसलिए स्थानीय सरकार का होना ज़रूरी है और केंद्र के बजाय उस मत, केंद्र जो है उसको कुछ जो स्थानीय सरकार हैं वो डिवाइड कर देने चाहिए कई एरियो में, कई कई जगहों पर, ठीक है। बहुत बड़े बड़े जो प्रदेश होते हैं उसमें ज़रूरी नहीं कि हर समस्या हर इंसान लेकर ऊपर तक जाएगा, नहीं जा पाएगा भाई। तो इसलिए यही बताया जा रहा है कि स्थानीय सरकार का होना ज़रूरी है। ये प्रश्न करीब करीब आपकी परीक्षा में लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय में देखने को मिलेगा, तो आठ से दस नंबर आपके पक्के हो जाएंगे अगर आप इसको अच्छे से समझ के तैयार कर लेंगे तो, ठीक। अब अगला प्रश्न भाई है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का जनक कौन है, ठीक है। तो सिंपल सा उत्तर लिख देना कि पंचायती राज को पहली बार महात्मा गांधी द्वारा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के हिस्से के रूप में देखा गया था। या स्थान, ठीक है, या राजस्थान के नागौर जिले में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया गया था। बलवंत राय मेहता को भारत में पंचायती राज के, ठीक है, पंचायती राज के जनक के रूप में जाना जाता है। यानी कुल मिला के बताया जाए तो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का जो जनक है वो बलवंत राय मेहता को बताया जाता है और बलवंत राय मेहता जी हैं, ठीक है, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के जनक, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि शहरी स्थानीय स्वशासन क्या है, ठीक है, चलिए जानते हैं इसके बारे में। शहरी स्थानीय सरकार हमारे शहरी क्षेत्रों में आवश्यक नागरिक सेवाओं और सुविधाओं का प्रमुख आपूर्तिकर्ता है और यह स्थानीय स्तर पर ज़मीनी स्तर के लोकतंत्र का प्रतिनिधित्व करती है। सभी प्रकार की शहरी स्थानीय सरकारें चुनावी वार्डों के आधार पर लोगों द्वारा लोकतांत्रिक तरीके से चुनी जाती हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है, ध्यान से सुनेंगे तो जो स्थानीय, ठीक, शहरी स्थानीय सरकार जो है ना, वो हमारे एरिया में, हमारे क्षेत्र में, हमारा जो एरिया है, जिस गांव में रहते हैं, जिस शहर में हम रहते हैं, ठीक है, ठीक है, वहाँ जो आवश्यक चीज़ें हैं नागरिकों के लिए, मतलब कि नागरिकों के लिए कुछ सेवाएं होती हैं, ठीक है, और कुछ उनको सुविधाओं देने का एक केंद्र होता है जिसे कहते हैं शहरी स्थानीय सरकार। शहरी स्थानीय सरकार के माध्यम से आपके गांव के, आपके क्षेत्र के लोगों को कुछ जो गवर्नमेंट की सेवाएं आती हैं वो प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है, और उनको बहुत सारी सुविधाएं और फैसिलिटी दी जाती हैं, ठीक है। तो उसका एक प्रकार से केंद्र होता है, ठीक है, जहाँ पे कोई मान लीजिए नई स्कीम आई, मान लीजिए आपके पास पेंशन की मतलब कि आप एज हो गई, आप पेंशन नहीं पा रहे हैं, ठीक है, और आपको स्कॉलरशिप नहीं मिल रही या फिर आपको अनुदान नहीं मिल रहा है, ठीक है, और भी बहुत सारे जो बच्चों के लिए स्कीम आती हैं, ठीक है, वो आपको नहीं मिल रही, तो एक प्रकार से वो आप सभी को जो शहरी स्थानीय सरकार होती है इन सभी चीज़ों की सुविधा प्रोवाइड करती है। अगर आपके पास कोई समस्या है तो उसका निवारण भी कराती है, ठीक है।
और आपका कोई विवाद हो गया किसी चीज़ का तो वो भी वही आप लोगों को निपटारा कराती है, ठीक है। तो एक प्रकार से जो शहरी स्थानीय सरकार है वो जनता की सेवाओं और सुविधाओं के लिए है, ठीक है, उसी का एक पूरा केंद्र है जिसको बोलते हैं अब, ठीक है, आपूर्ति करता है। और स्थानीय स्तर पर ज़मीनी स्तर के लोकतंत्र का प्रतिनिधित्व करती है, मतलब कि स्थानीय स्तर पर, मतलब जहाँ पर है उसी के ज़मीनी स्तर के लोकतंत्र का, मतलब कि हर इंसान भाई तो स्वतंत्र है, ठीक है, तो उसी का प्रतिनिधित्व, ठीक है, प्रतिनिधित्व करती है ताकि किसी को समस्या ना हो, ठीक है। इस प्रकार की शहरी स्थानीय सरकारें चुनावी वार्डों के आधार पर लोगों द्वारा लोकतांत्रिक तरीके से चुनी जाती हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो स्थानीय सरकार होती हैं, शहरी स्थानीय सरकार होती हैं, ये जो आपका गांव है या फिर आपका नगर है, ठीक है, तो आपके जो गांव और नगर होते हैं, ठीक है, तो उन्हीं के द्वारा फिर एक इलेक्शन, एक चुनाव कराया जाता है, ठीक है, और उसमें कुछ जो कैंडिडेट होते हैं वो खड़े होते हैं, ठीक है, तो लोगों के द्वारा उन कैंडिडेट को वोट देकर, ठीक है, उनको जिताया जाता है, ठीक है, तो वही बन जाती हैं शहरी स्थानीय सरकार, ठीक है। तो मतलब यही है कि लोगों द्वारा लोकतांत्रिक तरीके से, मतलब कि वो पूरी तरह स्वतंत्र होकर किसी को भी वो अपना जो अन, मतलब कि वोट है, या फिर आप लोग बोलते हैं कि जो ठीक है, अद, मतलब कि अधिकार है, वो आप, मतलब आपका जो अधिकार है वो आप निभाते हैं और उसको वोट देते हैं, ठीक है। आप अपना इलेक्शन जो होता है शहरी स्थानीय का, उसमें आप लोग जिस कैंडिडेट को आपको इच्छा है, जिस जिसको आप बेटर लगते हैं उसको लोग चुनते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार होता है शहरी स्थानीय स्वशासन का मतलब और पूरा डिटेल, ठीक, समझ में आ गया, पक्का प्रश्न आएगा। अगला प्रश्न है कि भाई तिहत्तरवां संविधान संशोधन क्या है, ठीक है। तो एक संविधान में संशोधन हुआ था, ठीक है, तिहत्तरवां, ठीक है, ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट गारंटी आएगी, जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ ये आएंगे आएंगे, हमेशा आता है, इस बार भी आएंगे। तो इसमें क्या हुआ था जब तिहत्तरवां बार एक बार संशोधन किया गया जो संविधान है भारत का उसमें, तो उसमें क्या हुआ था उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम का निर्माण लोकतंत्र को मजबूत करने हेतु किया गया है। किस चीज़ के लिए? लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए किया गया है, ठीक है। तो लोकतंत्र का मतलब हुआ एक शासन व्यवस्था जिसमें सभी व्यक्ति को समान अधिकार दिए जाते हैं, ठीक है। तो समान जो अधिकार हैं, ठीक है, उनको मजबूत करने हेतु किया गया है, जिसकी पहल पंचायती राज व्यवस्था के द्वारा की गई, जिसकी जो पहली स्टार्टिंग है वो पंचायती राज व्यवस्था के द्वारा की गई। भारत के तिहत्तरवें संविधान संबोधन, ठीक है, संशोधन के माध्यम से पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई। संवैधानिक मान्यता का मतलब यह हुआ कि संविधान द्वारा वो सर्टिफाइड हुआ कि हाँ पंचायती राज व्यवस्था भी कुछ चीज़ होती है और इसके कुछ नियम हैं, कुछ कानून हैं, कुछ व्यवस्थाएं हैं, ठीक है, जो कि संविधान में इसको लिखा गया और संविधान से इसको मान्यता दी गई, ठीक है। जैसे आप स्कूल में पढ़ते हैं तो आपको मान्यता दी जाती है, आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, ठीक है, उसी तरह।
तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से देश की लगभग ढाई लाख पंचायतों को मूल रूप से अधिकार प्रदान करके उन्हें सशक्त बनाने के उद्देश्य से लागू किया गया था। ठीक है, ढाई लाख जो पंचायतें हैं उनको मूल रूप से अधिकार प्रदान किए गए थे। ठीक है, और ये ग्राम पंचायतें स्थानीय क्षेत्रों की आवश्यकता अनुसार नई नई योजना बनाने एवं उसे लागू करने का कार्य बड़ी कुशलता से, ठीक है, कुशलता से करती हैं। तो मतलब कि ये जो ग्राम पंचायतें की जो मतलब पंचायती राज व्यवस्था होती है, मतलब पंचायत होते हैं, कई गांवों को मिलाकर एक पंचायत बनती है। मान लीजिए आपके एरिया में चार पाँच जो छोटे छोटे गांव हों उनको मिलाकर एक ग्राम पंचायत बनता है। ठीक है, तो वहाँ की जो स्थानीय क्षेत्र होते हैं, ठीक है, उनमें नई नई सुविधाएँ लोगों को देना, ठीक है, समय रहते, ठीक है, मान लीजिए कि उस एरिया में फैसिलिटी नहीं है पानी की, तो उसका सुविधा, ठीक है, ऊपर से डिमांड करके मंगवाना और वो पानी की पूर्ति कराना, बिजली की पूर्ति कराना, ठीक है, आपके एरिया में कोई अन्य समस्या है तो उसका सलूशन कराना, ठीक है, तो ये सब पंचायती राज व्यवस्था को दी गई ताकि ये नई नई योजनाएँ और नए नए जो काम है वो बड़ी कुशलता, ठीक है, कुशलतापूर्वक कर सके और लोगों का जो जीवन है वो बेहतर बना सके, ठीक है, और वो अच्छा जीवन लोग बाग जी सके। तो ये हुआ था तिहत्तरवें संभव, ठीक है, संशोधन जो हुआ था उसमें, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर प्रस्तुत है, इसमें है कि भाई तिहत्तरवां मतलब कि यही इसी से क्वेश्चन संबंधित है कि संविधान में जो संशोधन किया गया था ये कब किया गया था। तो भारत में सन उन्नीस सौ तिरानबे में तिहत्तरवें संशोधन को लागू किया गया था, जिसे स्थानीय स्वशासन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, स्थानीय स्वशासन के नाम से भी जाना जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव सर्वप्रथम लॉर्ड रिपन ने सन अठारह सौ बयासी में रखा था, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, जिसे मैग्ना कार्ट भी कहा जाता है, ठीक है। और सन उन्नीस सौ उन्नीस में भारतीय शासन अधिनियम के तहत देश के कई क्षेत्रों में दोहरे शासन की व्यवस्था की गई थी, ठीक है। मतलब कि दोहरे शासन का मतलब ये हो गया दो प्रकार की जो व्यवस्थाएं हैं, शासन है, ठीक है, दो प्रकार की जो व्यवस्थाएं हैं, शासन मतलब कि अधिकार, वो उसकी व्यवस्था की गई थी, ठीक है। चलिए अब यहीं पर अगला संशोधन है जिसको बोला जाता है चौहत्तरवां संशोधन। तिहत्तरवां संशोधन किया गया था और चौहत्तरवां संशोधन किया गया था, ये किससे संबंधित इसके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम का मुख्य संबंध मुख्य रूप से शहरी स्थानीय सरकार से होता है या देश में मजबूत मौजूद सभी नगर पालिकाओं को एक संवैधानिक दर्जा देने का कार्य करता है। मतलब कि चौहत्तरवें संशोधन में जो शहरी स्थानीय सरकार होती हैं उसमें जो मौजूद नगर पालिका को एक जो प्रमाणित सर्टिफिकेट देकर वो चौहत्तरवें संविध जो सं, सं, मतलब संविधान था चौहत्तरवां, ठीक है, उसमें इसको इंक्लूड किया गया और सर्टिफाइड मतलब कि एक प्रमाण पत्र देकर उसको मान्यता दी गई कि हाँ अब आप भी सम जो भारत का संविधान है उसमें आप ऐड हो चुके हैं, आप अपने अनुसार मतलब जो संविधान के नियम है उसके अनुसार आप पूरी तरह प्रमाणित हैं, आप लोगों के हित के लिए अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है यहाँ पर, नगर पालिकाओं को एक संवैधानिक दर्जा देने का कार्य करता है। सत्ता विकेंद्रीकरण के दृष्टिकोण से चौहत्तरवें संविधान जो संशोधन है भारत देश की एक निर्णायक महत्वपूर्ण पहल है। माना जाता है कि भारतीय संविधान का निर्माण संविधान, ठीक है, सभा द्वारा किया गया था, जिसमें समय समय पर जनता की मांगों में मद्देनजर रखते हुए कई बदलाव किए जाते हैं, जिन्हें संविधान संशोधन के रूप में परिभाषित किया जाता है, ठीक है। चौहत्तरवें संविधान संबोधन संशोधन को लोकतंत्र का एक महत्वपूर्ण पक्ष भी कहा गया है, जिसके द्वारा भारत की जनता को कई प्रकार के अधिकार एवं शक्तियाँ प्रदान की जाती हैं, ठीक है। चौहत्तरवें संशोधन में, ठीक है, बहुत सारी उनको सुविधाएं और बहुत सारे अधिकार, बहुत सारी जो शक्तियाँ हैं वो प्रदान की गई हैं, ठीक है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत नगर निगम, नगर पंचायत एवं नगर पालिका की कार्यप्रणाली जनता की भागीदारी के द्वारा प्रभावित होती है या नागरिकों को निर्णय लेने की सुविधा प्रदान करती है। आप लोग देखते नहीं कि नगर निगम का भी, ठीक है, वो नगर आप लोग देखते नहीं कि नगर पंचायत का भी इलेक्शन होता है, ठीक है, और ग्राम पंचायत का भी इलेक्शन होता है, ठीक है, यानी कि जो प्रधान होते हैं, ठीक है। तो ये सब पंचायत मतलब कि इलेक्शन होते हैं, जिससे लोग उनको उन जो उम्मीदवार खड़े होते हैं उनको अपना वोट देकर उन जो अच्छा होता है उसको जिताते हैं, और ताकि वो अपने एरिया का जो आपका एरिया उसमें अच्छा काम कर सके, ठीक है। तो इसीलिए संशोधन किया गया था, ठीक है। और अगला चौहत्तरवां संविधान संशोधन कब लागू किया गया था, इस बात को ध्यान रखेंगे भाई, एक जून उन्नीस सौ तिरानबे को ये लागू किया गया था। ऊपर वाला आपने मैंने तिहत्तरवां भी बता दिया कब लागू किया था, और चौहत्तरवां भी बता दिया कि कब लागू किया गया था। ये एक जून उन्नीस सौ तिरानबे को लागू किया गया किया गया था, ठीक है। और भारतीय संविधान के चौहत्तरवें जो संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानबे द्वारा संविधान में भाग नाइन ए को जोड़ा गया था, ठीक है, भाग नाइन ए को जोड़ा गया था, जिसके द्वारा देश के सभी नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा मिला। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। बाकी डिटेल में और भी है तो आप पढ़ सकते हैं, ये पीडीएफ हम आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, और ये प्रश्न तय है आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, तो ध्यान से इसको तैयार कर लीजिएगा। जय हिंद।